कल बीते शाम लोक जनशक्ति रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan दिल्ली से Patna पहुंचे, जहां पर उन्होंने बढ़ते अपराध को लेकर nitish kumar पर जमकर निशाना साधा, तो वहीं नीतीश सरकार को लेकर कई सवाल खड़े कर दिए। chirag paswan ने यह साफ कहा कि आपराधिक घटना हो रही है बिहार में, अपराधियों का मनोबल बढ़ा हुआ है। ऐसे में चाचा को लेकर chirag paswan का प्रेम दिखा। उन्होंने यह साफ कहा कि यह गलत हो रहा है, उनको धमकियां मिल रही है। बिहार में देखा जाए तो लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल खत्म हो गया। बता दें आपको कि लोक जनशक्ति रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan दिल्ली से कल Patna पहुंचे थे, जिसके बाद उन्होंने ताबड़तोड़ हमला बोलना nitish kumar पर कहीं ना कहीं शुरू कर दिया chirag paswan ने। तो वहीं लोजपा रामविलास के अध्यक्ष chirag paswan ने शुक्रवार को कहा है केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार Paras को धमकी दिया जाना एक गंभीर प्रकरण है। केंद्र और राज्य सरकार इसकी जांच कराकर दोषी को अवश्य जो है सजा दे। तो वहीं बिहार में इन दिनों अपराध की घटनाएं जो है वो बढ़ी हुई है। ऐसे में किसी भी तरह की धमकी नजरअंदाज नहीं की जा सकती है। देखा जाए तो जिस तरीके से धमकियां मिल रही है बिल्कुल सही नहीं है। लोजपा रामविलास के अध्यक्ष chirag paswan ने शुक्रवार को तमाम यह प्रतिक्रिया दी है। तो वहीं केंद्रीय मंत्री जो उनके चाचा है पशुपति कुमार Paras, उनको देखते हुए धमकी मिलने के सवाल पर तमाम प्रतिक्रिया दी है। तो वहीं गंभीर प्रकरण जो है chirag paswan ने बताया है। तो वहीं केंद्र और राज्य सरकार को इसकी जांच कराकर दोषी को अवश्य सजा देने की मांगे की है chirag paswan ने। तो वहीं बिहार में इन दिनों अपराध की घटनाएं बढ़ी हुई है, ऐसे में किसी भी तरह की धमकी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। तो वहीं यह करना बिल्कुल सही नहीं है। तो वहीं यह उल्लेखनीय है। तो वहीं देखा जाए तो इसी सप्ताह Paras के निजी और सरकारी मोबाइल फोन पर कॉल कर किसी ने धमकी दी थी कि हाजीपुर से चुनाव लड़ने पर उन्हें जान तक से कहीं ना कहीं हाथ धोना पड़ सकता है। ऐसे में Paras ने इस प्रकरण में चिराग गुट की कहीं ना कहीं संलिप्तता का आरोप लगाया था। ऐसे में इस संदर्भ में सवाल पूछे जाने पर Patna पहुंचते ही chirag paswan ने कहा है कि इसकी भी जांच हो जाए। हालांकि मुख्यमंत्री nitish kumar को अपराध उन्मूलन की चिंता कहां है, वे तो कहीं ना कहीं इन दिनों मुंबई की बैठक को लेकर व्यस्त है और उनका पूरा प्रयास है कि उन्हें कहीं ना कहीं एन I N D I A को देखते हुए संयोजक बना दिया जाए। वे जो है कहीं ना कहीं वस्तुत अपने राजनीतिक अस्तित्व के लिए संघर्ष कहीं ना कहीं कर रहे हैं। ऐसे में देखा जाए तो लगातार व्यस्त हैं। chirag paswan ने बिहार में बढ़ रहे आपराधिक घटना को लेकर नीतीश सरकार पर जमकर निशाना साधा है। तो वहीं chirag paswan का चाचा प्रेम दिखाया, या फिर कह सकते हैं कि जिस तरीके से पशुपति कुमार Paras ने chirag paswan पर आरोप लगाया था, इसको देखते हुए chirag paswan ने यह साफ कहा कि जांच करवाना चाहिए, जांच होगा उसके बाद दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। फिलहाल क्या कुछ कहते chirag paswan, तमाम बातें आपको हमने बताई है और भी तमाम खबरों के लिए NBC24 के साथ बन रहे। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी आशीष है। बहुत बहुत धन्यवाद।